Hello friends, welcome to our YouTube channel Astrology Tips Hindi में आज की वीडियो 7 अप्रैल 2021 पापमोचनी एकादशी पूजा और पारण का शुभ मुहूर्त, व्रत की संपूर्ण विधि आज जरूर करें। ये एक इच्छा पूर्ति उपाय। एकादशी का व्रत सभी व्रतों में श्रेष्ठ माना गया है। प्रत्येक वर्ष कुल 24 या 25 एकादशी पड़ती है। चैत्र मास के krishna Paksha की Ekadashi तिथि को काफी खास माना जाता है। इसे पापमोचनी एकादशी भी कहा जाता है। मान्यता है कि इस तिथि पर व्रत रखने से मनुष्य के सभी पापों का नाश होता है। इस व्रत का सीधा प्रभाव व्यक्ति के मन और शरीर पर पड़ता है। यह व्रत रखने से मन के सभी बुरे विचार नष्ट हो जाते हैं। साथ ही इस तिथि पर व्रत रखने से ग्रहों के बुरे प्रभाव को भी काफी हद तक कम किया जा सकता है। साल 2021 में पापमोचनी एकादशी का व्रत 7 अप्रैल को रखा जाएगा। इस खास दिन पर भगवान विष्णु जी की पूजा आराधना की जाती है। एकादशी तिथि पर व्रत रखने और विधि पूर्वक पूजा करने से एक यज्ञ करने जितना पुण्य प्राप्त होता है। इसके अलावा व्यक्ति के जीवन में सुख समृद्धि और शांति बनी रहती है। आज इस वीडियो में हम आपको पापमोचनी एकादशी व्रत की तिथि, शुभ मुहूर्त, महत्व और पूजा विधि के बारे में बताएंगे। इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल Astrology Tips Hindi में सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही सब्सक्राइब करें, जिससे आपको हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। साथ ही बेल आइकन को भी जरूर क्लिक करें। तो चलिए अब वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे पापमोचनी एकादशी व्रत के महत्व के बारे में। मान्यताओं के अनुसार पापमोचनी एकादशी को सभी पापों को हरने वाली एकादशी माना जाता है। इस दिन भगवान विष्णु जी की श्रद्धा भाव से पूजा की जाती है और व्रत रखा जाता है। पापमोचनी एकादशी तिथि पर व्रत रखना बेहद फलदायी माना गया है। कहा जाता है कि विकट से विकट स्थिति में भी यदि भक्त पापमोचनी एकादशी का व्रत रखें तो उसे अवश्य ही श्री हरि की कृपा प्राप्त होती है। जानते हैं पापमोचनी एकादशी तिथि और शुभ मुहूर्त के बारे में। एकादशी तिथि का आरंभ होगा 7 अप्रैल बुधवार रात्रि दो बजकर नौ मिनट से। एकादशी तिथि का समापन होगा 8 अप्रैल गुरुवार रात्रि दो बजकर अट्ठाईस मिनट पर। हरिवासर समाप्ति का समय होगा 8 अप्रैल गुरुवार प्रातः आठ बजकर चालीस मिनट पर। एकादशी व्रत का पारण समय होगा 8 अप्रैल गुरुवार दोपहर एक बजकर उनचालीस मिनट से शाम चार बजकर ग्यारह मिनट तक। अब जानते हैं पापमोचनी एकादशी व्रत की पूजा विधि के बारे में। वे भक्त जो एकादशी का व्रत रखना चाहते हैं वे सुबह सूर्योदय से पहले उठ स्नान आदि करके व्रत रखने का संकल्प लें। इसके बाद घर के पूजा घर में एक वेदी बनाकर उस पर 7 धान जैसे उड़द, मूंग, गेहूं, चना, जौ, चावल और बाजरा रखें। अब वेदी के ऊपर एक कलश की भी स्थापना करें और उसमें आम या फिर अशोक के 5 पत्ते लगाएं। वेदी पर भगवान विष्णु जी की मूर्ति या तस्वीर रखें। अब भगवान विष्णु जी को पीले फूल, ऋतु फल और उनकी प्रिय चीजें समर्पित करें। फिर धूप दीप से भगवान विष्णु जी की आरती उतारें। आप शाम के समय भगवान विष्णु जी की आरती करने के बाद फलाहार ग्रहण कर सकते हैं।
यदि संभव हो तो रात्रि के समय सोए नहीं, बल्कि भजन कीर्तन करते हुए जागरण करें। इस दिन रात्रि भर जागरण करना काफी उत्तम माना जाता है। ऐसा करने से भगवान विष्णु जी की कृपा प्राप्त होती है और व्यक्ति की इच्छा पूरी होती है। ये व्रत अगले दिन द्वादशी तिथि पर खोला जाता है। व्रत खोलने से पहले पुनः भगवान विष्णु जी की पूजा करें और किसी ब्राह्मण को भोजन कराएं और यथाशक्ति दान दक्षिणा देकर उन्हें विदा करें। इसके बाद खुद भी भोजन कर व्रत का पारण करें। फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो ये वीडियो अपने दोस्तों से शेयर करें और अपने विचार हमसे कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें। आगे की ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो के लिए आज ही Astrology Tips Hindi में चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.